है जो पूसर प्रेट वह स्वागत है आपका है आप से जाना चाहूंगा स्प्रिंग त्रेंडर से लेकर अब तक एक राष्टिय पृस्टार जीतना अरो अलग-अलग प्लेटफॉरम पर सम्मानित होना कैसा राई यह सपर और प्रेंडर के पारे मैं खास जाना चाहूंगा क यह सफर मतलब वो इस सफर में बाल दाड़ी सफेद हो गया तो सबसे खास बात तो यही मुझे बड़ा चीज दिख रहा है बहुत लंबी जर्णी रही है और स्प्रिंग ठंडर और उससे पहले लास्ट बहर उपिया उससे पहले उपिया स्टॉप स्विश्यूर सॉक्स और यह सब करने एक्राम में मतलब एक एक फिल्म मेरी हर फिल्म ने बहुत समय लिया है हर फिल्म के निर्मान में लोगों तक पहुँचाने के लिए मुझे जो पहले जो संघर्स था वो संघर्स आज भी जारी है तो बहुत संघर्स रहा है बनाने का भी और लोगों तक पहुंचाने का भी आपको साथ अगर मालूम नौ हो तो मैं बताऊं कि जब ये फिल्म बन गई स्प्रिंग थंडर बनाने का अपना एक स्ट्रगल तो रहा है लेकिन फिल्म जब बन गई और लोगों तक फिल्म पहुंचाना था और उसके लिए एक जो बड़ा मिडियम था कि भाई फिल्म फैस्टिवल होगरे में फिल्म जाएगे तो वहां से एक चर्चा मिलेगी तो फिर फिल्म का डिमांड होगा और फिल्म का डिमांड होगा तो लोगों के बीच फिल्म जाएगे तो demand and supply का जो concept है उस लहाज से मेरी समझ में आए कि अच्छा उसके लिए मुझे film festival और उस रास्ते घूम करके आना है चर्चा के लिए तो मेरी फिल्म में बड़े स्टार कास्ट और इस तरह कोई मामला तो था नहीं विसे ही मेरा स्टार था सब्जेक था water forest and land तो water forest and land पे कहां बॉलिवोड और भारत के दर्सक या makers इस पे कहां बात करते हैं और ये चर्चाओं में और लोग की चिंताओं में ये विसे नहीं था और चुकी ये चंद चिंताओं में नहीं था लोग के जिक्र में नहीं था तो मेरे लिए बहुत बड़ा चैलेंज था कि ये विसे जो है लोग के जिक्र में आये लोग समझे तो कि भाईए ये विसे है water forest and land गाँवाँ शहर हर तरह के लोग के बीच में क्यों चर्चाओं ह फिल्म का नाम ऐसे टी-से पे प्रिट पे प्रिंट करके water forest and land हमारा है ऐसा जल जंगल जमीर हमारा है ऐसा लिख करके मैं 15 माई 2018 को भरी गर्मी में यहां से ले करके मुंबई तक 120 दिन तक मैंने पदे आत्रह की और गाउं गाउं शहर मुहले हर तरह के लोग के बीच में ज आचित की वहीं water forest and land पर क्यों बात होनी चाहिए तो मतलब मैं निरुपर नहीं रहा कहने का मतलब है कि मैं मतलब जो एक traditional जो format है फिल्म को लोगों के बीच में चर्शे में लाने के लिए उस तोर तरीकों पर मैं नहीं गया इसलिए नहीं गया क्योंकि मेरी पहुंच नहीं इसलिए है इतना सारे माई को इतना सारा प्लेटफोर्म मुझे दिया है तो यह मुझे लगता है कि मेरे उन संहर्सों का नतीजा है कि आज आप जैसे लोग है जो ज़रुत समझ रहे हैं कि मेरी आवाज लोगों तक जाए तो यही सब संखर्सरा है बहुत तरह की बाते हैं आप पूछेंगे तुम्हें बताऊंगा आपने का मैं 2018 में आपने एक जंगल जमीन पानी को लेके आपने जो यात्रा शुरू परी पद्यात्रा आज की तारिक में पद्यात्रा बड़ी सुरुखियों में हैं क्या आप महनत मतलब बहुत बहुत लोगों ने इससे पहले अगर थोड़ा सा और ट्रेडिशनल उसमें जाएं तो भगवान स्री राम के बारे में भी कहा जाता है कि वो मतलब उन्होंने देश में बहुत सारी पद्यात्रा की हैं और इसके अलावे जो हमारे देश के जो आजादी के पीवी राज गुपाल है जो उनको आज के दौर का गांधी माना जाता है उन्होंने बहुत सारी पद्यात्राहें की हैं लेकिन तब यह है कि इन यात्राओं को इन पद्यात्राओं को मेनिस्ट्रि मिडिया में और इसतरह के शर्चा उनको नहीं मिल पाया लेकिन मैं ने जो पद्यात्रा की वो शर्चे में इसलिए रहा क्योंकि इस दौर तक है जो यह मत्तब सोशल मेडिया का प्लेटफॉर्म है मोबाइल के माध्यम से वो हमारे बीच पहुंच चुगा था और चुकि मैं फिल्म में कर रहा हूं और मुझे इस मेडियम का इस्तिमाल करना आता रहा ह jyn जभggोंड जा रहा हूं जिन बस्टॉण बर्चीत हो रहे है तो मेरे साथ 25 लोग हमें साथी रहे हैं तो कुछ लाइव किया पोस्टर कहिं कोई किसे से तो पूरे देश भर में जहां भी लोकल कम्यूनिटी मीडिया रहा है तो उसको मैं शेयर करते रहना तो उसका एक डेटा बहुत हाड ऑफिसल एक डेटा मेरे पेज पे और मेरे जितने भी प्रोफाइल और तमाम तरह के प्लेटफॉर्म है मेरे उन प्लेटफॉर्म पे वो सा जिसने पदयात्रा किया है लोगों को ऐसा लग सकता है कि मैंने शुरू किया है लेकिन असा नहीं है मेरा सवाल ईक और भी बीयाक आपसे जब राश्च्टे-पुरथकार में जाता है किसी डेक्टर को नियुक्त को दिधिशत को और जब जिम्यतारियां बढ़े जाती है तो आदमी और शिदत से काम करता है कि कुछ और उससे बैतर करके देना है जिसके आपने शुरुआत भी की जिस फिलिम के माध्यम से मैं स्प्रिंग फंडर की फिर बात करूँआ तो जब राश्य पुरास्कार मिल गया जो कमर्शल मस अब जावाल है धन्यवाद पूछने के लिए देखिए मेरा जो बच्पन बीता है ना मेरा जारखंड विहार उत्तर परदेश इन शहरों में मेरा बच्पन बीता है मेरी पढ़ाई हुई है मैं बनारसिंद्व उन्वर्शिटी से पढ़ा हूं मैं मैं फाइन आटिस्ट र करता था पेड़ जंगल जरने पहाड तो एक नेचर के साथ एक जुड़ा हो था मुंबई जब आया मुंबई आकर के 2002 में यहां पे मतलब 22 साल मैंने बिता है लंबा संघर्स रहा लंबा काम किया काम करने के दौरान यहां यह रिलाइज हुआ कि आम तोर पे जो मुंबई म चकमक और छका-चौंद वाली कहानिया, इर्वन स्टोरीज अर्वन मुझे लगता है कि वह एक माया क्रेट किया गया है, एक तलस्म क्रेट किया गया है, दुनिया है जो, महा नवरों की दुनिया है, या कहा भी जाता है, कि सपनों की नगरी है और वगर वगर तो ये सपनों की नगरी है जो दर्सकों के बीच में भी इसी तरह का एक image create करके रखा हुआ है कि लोगों को यही चाहिए, बहुत चमकीला, रहन, सहन, खान, पान, गाड़ी और लड़कियां और इस तरह का महाल, जीवन में जो नाच गा करना तो होता है हमारे गाव में वो अलग तरह का होता है, वो group dance होता है, सब एक साथ मिल करके dance करते हैं, एक साथ गाते हैं, एक साथ enjoy करते हैं, society में आम तोर पे देखा जा तो hero का concept तो नहीं होता है, वहाँ पे तो सामुहिता में लोग है जो celebrate करते हैं, लेकिन ये film industry ने hero और heroine का concept और इस तरह से, जिस तरह से create किया है, वो मुझे नहीं करना था, इसलिए भी नहीं करना था कि मुझे, ये समझ में आ रहा था कि जिन चीजों को मैं नहीं जानता है, जिन चीजों से मैं connect नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि ये मुझे बड़ा जूठा औरन लगता ह है, ऐसा नहीं है, urban stories में महानगरों की कहानियों में भी जरूरी और बहुत पूर्ण कहानिया, लोगों ने कही है, पहले भी कही है, और लगतार लोग कहा रहा है, अच्छी अच्छी कहानिया भी कहा रहा है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि, हाँ, मतलब दरसक, भारत के दरसक जो कहा जाता है कि, गाउं का देश है, भारत गाउं का देश है, तो गाउं का देश है, तो मतलब इस सच को आप स्विकार भी करें न, और कहानिया अगर कहनी है, लोग के बीच अपनी बात रखनी है, तो गाउं की कहानिया रखें न, अगर 70-75 परदिसत हमारा गाउ है तो इस सच को स्विकार करते हुए इसको ढूंड़े कि हां क्या गाओं कि ऐसी क्या कहानी कही जाए कि वो commercial आर्ट बन पाए वो commercial cinema बन पाए उसे पैसे भी होगा ही कर सके हां वो system लोग टीम ले करके अजारों लोगों को इंगेज करते हैं जरूरी cinema बनाते हैं जीवन का महत्पून समय देता है पैसन से cinema बनाते हैं इतने पैसन से आप कोई कहानी कहते हैं और कहानी सिर्फ मौज मस्ती के लिए हो सिर्फ पैसे उगाही के लिए तो इतने इंटर्टेनिंग तरीके सनी कहेंगे तो तो दुनिया की महत्पून कहाने भी मतलब आजी पांच मिनट ना देखे हैं एक सवाल और सिर्फ करना सब्सक्राइब क्या आप मानते हैं जो आपके जो आपका आर्डर्श रहा है जो आपकी खुद की खुद की आपके एक वकार ह नहीं करूंगा और आपने किया भी नहीं क्या आप मानते हैं कि वह उसूल और वह आपके रूल्स जो आप आधर्श मानते हैं उसने कहीं आपको इंडियोजिली नुक्सान किया मतलब हाँ एक फाइनसल क्रैसिस में मैं बहुत लम्बा रहा हूँ मतलब जबसे फिल्मएकिंग मैंने सीखना शुरू किया अपनी फिल्म बनाने शुरू की बनाने के बाद मतलब मेरी फिलम सबको पसंद आ रही है लोग इंज़िया कर रह sizin तहूं को अच्छा कर लेकिन जो content में लोगों के बीच में रख रहा हूं वो long term हमारे आने वाली generation को जूट और सच में फर्क करने में वो आसानी होगे आज के दौर में जितनी भी जूटी कहानिया और entertainment के नाम पे सतही कहानिया कह ली जाएं लेकिन कल को गया बच्चों को अगर आज का दौर है गूगल का कुछ भी ढूंड़ना है तो आप गूगल पर सर्च कीजिए तो आपको दो तरह की information बिलेंगे एक जूट और एक search जो अ love the matter और जिरोंने जीवन बिताया है किसी एक विसाय की गंदिरता को समझा है उस content को भी बहुत बढ़िया तरीके से रखा है तो वो information भी है तो कम से कम हमारे आपके बच्चे कल को गया हां किसी illusion में तो नहीं रहेंगे उनको अगर सच और जूट में फर्क करना होगा तो कम स सब काम है जो प्राथमिक्ता में रहेगा और बागी इन फिल्मों को भूल जाएंगे सर क्या आप यह मानते हैं कि आपको प्रकाश जहा वाला तरीका अपनाना चाहिए क्योंकि प्रकाश जहाने भी इस तरह कि कई उद्धों को उठाया अपनी फिल्मों के माद्यम से जब बैक्ग्राउंड रहा है जो बैक्ड्रॉप रहा है वो कहीं रादनितिक रहा है क्या पुल लगता है कि थोड़ा सजा के चीजों को करा जाए तो उसमें कमर्शली भी चीज़े ठीक हो जाए और जो आप कहना चाहते हैं वो भी पहुश जाए देखी बैक तो मैं बोलू कि जो मेरी फिल्में है न वो इसू बेस्ट है लेकिन वो नॉन कमर्सल है यह न मैं मानता हूं और न मेरी फिल्म देखने वाले लोग मानते हैं इसलिए क्योंकि मेरी फिल्म जितने भी कहानिया मैंने कही है अभी तक सब बहुत इंटर्टेनिंग तरीके से कही है लोग बहुत इंजोय करते हैं, commercial film को उतना enjoy नहीं करेंगे, जो तथा कथित commercial film कही जाती है, मैंने जो film बनाई है, उसको लोग बहुत enjoy करते हैं, हसते हैं, उस पर city भी बजाते हैं, ताली भी बजाते हैं, एग्रेशन आता है, कहानी के protagonist के साथ, तो वो खुद को aggressive भी मैसूस करते हैं, कोई दुख तकलिफ होता है, तो उनके आँख से आसू भी निकलता है, तो यह सारी शीचे हैं मेरी कहानी में, फर्क यह है कि मैं अपने film की marketing नहीं कर पाया, इसलिए नहीं कर पाया क्योंकि मैं independent producer रहा हूँ, independent producer रहा हूँ और बाजार का जो norms है, एक सफल cinema को बनाने के लिए, सफल cinema बनाने मतलब सफल बनाना, तो आप अची कहानी या बुरी कहानी बनाते हैं, सफल उसको कहते हैं कि भाई, अगर आप सारे stage पे आप कहीं अगर फंबल नहीं किया है, आपने आखरी जो stage है, जो platform तक लाने का और box office से पैसा निकालने का, वो तक आपने अगर एचीव कर लिया है, तो फिल्म सफल मानी जाती है, commercially success मानी जाती है, तो मामला यह है, मैंने मेरी जो भी कहानी या है, मैं उसको मैं commercialize नहीं कर सका, मतलब मैं उसको marketing करना मुझे नहीं आया, या मैं उठा करके उन फिल्मों को साथ, मैं किसी तर ठीटर वगर मैं manage नहीं कर पाया, और मैं लोगों को दर्सवों को अहां तक नहीं पहुँचा पाया, तो उस लहाज से मेरी फिल्म जो है, पैसा नहीं कमाई है, लेकिन मेरी फिल्म commercial रही है, जिन लोगों ने भी देखा है, बड़े-बड़े आखे मेकर, मैं बता रहा हूँ, अभी आप प्रगाज जाह का नाम ले रहा है, प्रगाज जाह सर ने ये फिल्म मुझे मागे, उन्हें देखा, उन्हें बोला, कि वाजी तो अच्छी फिल्म है, बताओ क्या कर रहा है, बले कि सर आप बताएं, मुझे तो फिल्म लोगों तक पहुँचा निया, उन्हें बोला, कि मैं रिलिश करता हूँ, तुम दुसरी फिल्म करो, मैं दुसरी फिल्म दो परडूस करता हूँ, ये ओफर रहा है, मुझे अनुभों सिना सर ने मुझे ओफर किया, कि ये फिल्म अच्छे फिल्म है मैं इसको रिलीज करता हूँ आपको दूसरी फिल्म प्रोडूस करता हूँ स्याम बेरेगल सर ने वो प्रेजेंटर रहने की बात उन्होंने कही मुझसे लेकिन तब ही रहा है कि जितने भी लोगों ने मुझे आफर किया है बहुत सारे लोगों ने उफर किया है उनको साफ साथ दिखाया है कि है यह बड़िया बिजनेस करेगा यह जैसे बहुत सारे एसे डिस्ट्रिबूटर और इन लोगों को मैं जानता हूँ जिन्होंने फिल्म देखे और फिल्म देखते हैं अपस में उनका कम्निकेशन रहाए इतने करोड़ फिल्म है लग देख इतना रहा है निकले गए इतना इस तरह कि वह बात करते रहे हैं मैं डिल नहीं कर पाया और चाहिए क्योंकि यह मतलब मुझे समझाता नहीं करना था अपने कंटेंट से कहानी को कहने का मेरा जो तरीका है मैं उसमें कोई समझाता नहीं क जाता था मेरे कहानी पर और इसलिए मैंने समझोता नहीं किया जबकि ऐसा नहीं है कि जिन लोगों ने मुझे ओफर किया हाँ वो फिल्म को काटवाट के खराब करना चाहते थे ऐसा नहीं है उन्हों को चुकि अनुभवी है उन्होंने बहुत घिसा है रगणा है तो वह मा जिस तरह से बनाया था मुझे वैसे ही दिमाग में ओडियंस तक बात पहुचा नहीं थे कहानी को मैं ऐसे देखता हूं और इसलिए मतलब परोसा जा रहा है मोटिटी के प्लेटफॉर्म के माधियम से दुनिया बदल गए बड़े-बड़े स्टार टीटी पे आ गए है बह है शौट फिल्मों का दौर चादू हो गया है आप इस पूरी दुनिया को कैसे देखते हैं और आपकमिंग किसी प्रजेक्ट पे आप काम कर रहे हैं तो प्रीज बताएं मैं इस नई दुनिया को जिसको बहुत डिजिटल वर्ल्ड कहा जा रहा है इस डिजिटल वर्ल्ड क मैं खुद को मैं वर्ल्ड सिनमा का आदमी मैं खुद को मानता हूं मैं मानता हूं कि देख में इस दुनिया में जो भी फिल्म में बन रही हैं मेरी कहानिया सबसे कंटम्प्ररी कहानिया हैं मेरी कहानिया सबसे जरूरी कहानिया हैं इस पूरे मानौस अभिता के लिए आने पाले generation के लिए मेरी कहानिया सबसे proactive कहानिया हैं बहुत smart कहानिया हैं मेरे मतलब आप मेरी जो भी मुझे platform मिला है उस platform पे मेरे जितने भी दर्सक हैं एक भी comment आपको ऐसा नहीं मिलेगा हजारों comment आप देखें एक भी comment ऐसा में भी लेगा जो मतलब किसी भी तरह की कोई नि गेतिवीटिटि पहां और ये नहीं है मतलब when you अखेल कि लियुक्त कुला हुआ हूँ लेकिन कोई करे तो हालो चना मेरी फेल्म का कोई तो हो जो मेरी फेल्म का अलोचना करे मैं दुनिया की बहतरीन सभी फिल्म है मतलब गीन करके दुनिया की जितनी भी बहतरी फिल्मों का लिस्ट है वो देख समझ करके मैंने फिल्म बनाना शुरू किया है जितने भी दुनिया के महान फिल्मेकर हैं जिन्होंने कॉमर्सियल, क्रिटिकल और तमाम तरह से एक्स्परिमेंटल सिनेमा किया है बहुत पैसा बनाया है ऐसी सारी फिल्म मैंने देखी है देख समझ करके मैंने अपनी फिल्म बनाई है तो इस आज के दौर के सिनेमा में मैं अपने फिल्म को बहुत आगे की फिल्म देखता हूँ और बहुत जरूरी और इंपर्टेंट सिनमा की तरह देखता हूँ और उतना ही कॉमर्सल देखता हूँ आप कभी प्रजेक कहीं बात चल रही है आपकी किसी प्रजेक पर आप काम कर रहे हैं कर दो तीन कहानिया मैंने लोग को पीच की है और सभी कहानिया लोग को पसंद है तो धीरे धीरे करके मैं उस पर काम कर रहा हूं स्टोरी स्क्रिप्ट में रेडी है लेकिन प्री प्रोडक्शन लेवल पे और भी कई तरह से एक कदम बढ़ा रहा हूं मैं अच्छे आर्टेस्ट चूज़ करना अच्छे टिकनी से चूज़ करना अच्छी टीम खड़ा करना तो इस प्रकरिया में हूं मैं और मेरे साथ कंई लगों तक फिल्म के लिए ना शक्री है उन्होंने फिल्म देखी आर नहीं देखिंग तो उन्से पहुंचा है इस पर आपने कुछ सोचा है टेकी बढ़्व हमार ने मेरे फिल्म देखी थो वन पील किया खिए एक जरूरी सिनेमा है है हां और दुनिया भर के तमाम तरह के politicians, अपने अपनी politics कर रहा है, cinema के माध्यम से, उसको माध्यम बना रहा है, तो आपको भी इस cinema, इस cinema को लोगों के बीच में रखने का इंतजाम करना चाहिए, कोशिस करनी चाहिए, उन्होंना परफाहित भी किया है, अपील भी किया है, तो मैं ये तो नहीं मानता कि हेमन सोरेंजी ने मेरी फिल्म नहीं देखी होगी या फिर हमारे जारखंड में कोई ऐसा लीडर है जो मेरी फिल्म न देखा हो मैं ये नहीं मानता क्योंकि मेरी फिल्म ने बहुत सारे बस क्रियेट किया है मेरी फिल्म जिन विस्षे प्यादारीत है, जिस कहानी प्यादारीत है, उज्ञारखान का जो सबसे खुबसूरत जंगल और पहाड है, जिसको नेतर हाट कहते है, नेतर हाट अक्चुली अंगरेजों के समय में नेचरस हॉट, नेचरस हॉट वो उसका अबरांस है जो तो यूही नहीं कहा अभी मात्र पिछले कुछ सालों में मतलब जिस तरह से डिवलोप्मेंट के नाम पर एकदां सेंसलेस जंगलों की कटाई और पता चला कि ख़दान इस तरह से किया जा रहा है कि अभी ऐसा कहना बहुत एक एक बायोडाइवर्सिटी का एक सिस्टम जो है जनगल लगा सकते हैं इतने जपन चीज़े जहां से एकदम हीडन है इतने सारे पतले धार से और कहां कहां से पानी बैहता हुआ आपको एक मैदानी इलाकों में एक नदी पहुंचती है तो यह अभी की जनरेशन को पता ही नहीं है कि हमारे पास जो घर के बगल से जो नदी गुजर रहे हैं इतनी सुंदर नदी नदी का सोर्स क्या है वो लोगो और को नहीं पता पता भी होगा तो कोई मोटा मोटी सोर्स जानते हो आपगा से नदी चल गए हैं लेकिन नदी का कोई एक्स नहीं होता है वह जब सबसे धाल वाला एरिया है वहां पर वो थिकनेश पकड़ता है वहां पर दिजाइन, बहुत सिंपल डिजाइन लोग नहीं समझते, भारत के पानी का बेवस्ता है उसको लोग नहीं समझते, और वह इस चकर में जहां का संघर्स है, लड़ाई है वह लोग नहीं समझ ते वहां पर 240 गाओं के जो लोग हैं उन लोगों ने 40 साल से आंदोलन छेड़ रखा है सर इसको देश का दुनिया का सबसे बड़ा आंदोलन जिंदा आंदोलन बोलते हैं जो अपने गठरी में चावल ले करके आ करके पीट पर बच्चा बांद करके संहर्स करने वाई लोग कठे होते हैं उन लोगों नहीं सांदोलन को जिंदा रखा है इसलिए वो जंगल पहाड़ बचा हुआ है अब माम लाई यह है कि उसको इस विसाय को छुए कौन इस विसाय पे हाँ आवाज कौन उठा है क्योंकि मतलब सोर्स आफ एनरजी है जो पैसे के लिए भी अगर सिनेमा आप बना देते हैं तो उसको हात डालेगा कौन की रेट किया इस सारे आंदोलनकारी ना मेरे साथ फिल्म बनाने के बाद मतलब एक तो मैं मुंबई से जर्खन पद्यात्रा किया मैं पूरे देश में चर्चा बना फिर मैं वहां गाओं के सभी लोग जो हैं सब लोग इकठें फिर वहां से राजभावन भी हम लोग पद्या बात नहीं है सब तक मेरी बात है मेरा सिनेमा सब जबा पहुचा हुआ है अब वो क्यों नहीं करना चाहते हैं इसका जवाब है मैं आपको दे चुका हूं डाले कौन बिल्ली के खले में गंटी बांदे कौन मुझे मदद करने के लिए तो डेरेक राश्पती दुरापदी मुर्वजी महमायम वो मुझे कर सकते हैं डेरेक मुझे माननी अब परधान मंत्री मोदी जी कर सकते हैं लेकिन वो चल रहा है गेम चल रहा है कि कौन इसका बीड़ा उठाएगा कौन कर देख अब समझ रहा है सभी मेरे साथ ही आ और सब लोग जान रहा है कि मैं ठीक काम कर रहा हूं जरूरी काम कर रहा हूं लेकिन सहो करके सहो करके फिर वो मतलब पंसे कौन तो इस ट्रैक पर चल रहा है मामना थैंक ये सो मुछ पोटेज मारब झाल